नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Ankit Pharmacist में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Pansped DSR capsule के बारे में। जानेंगे फ्रेंड्स कि किन किन समस्याओं में Pansped DSR capsule का इस्तेमाल करते हैं और जानेंगे इसके कंपोजिशन के बारे में कि किन किन इंग्रेडिएंट्स से मिलकर एक कैप्सूल बनाया जाता है और जानेंगे इसके डोज, साइड इफेक्ट और प्राइस रेट के बारे में भी जानेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को बगैर स्किप किए पूरा एंड तक देखते रहिए। तो दोस्तों, आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, बात करें Pansped DSR capsule के मैन्युफैक्चरिंग के बारे में तो दोस्तों इस कैप्सूल की manufacturing Akums drug and pharmaceutical limited company द्वारा की जाती है। और दोस्तों, बात करें इस कैप्सूल के प्राइस रेट के बारे में तो दोस्तों इस कैप्सूल का प्राइस रेट मात्र एक सौ तिरपन रुपये होता है। इस कैप्सूल की एक स्ट्रिप में दस कैप्सूल निकलते हैं, जिसका प्राइस रेट मात्र एक सौ तिरपन रुपये होता है। दोस्तों, यह कैप्सूल आप किसी भी मेडिकल स्टोर से बड़े आसानी से परचेस कर सकते हैं। और दोस्तों, बात करें Pansped DSR capsule के कंपोजिशन के बारे में तो दोस्तों इस कैप्सूल को बनाने में दो इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि पेंटाप्राजोल और डोमपेरिडोन। इस कैप्सूल में पेंटाप्राजोल की क्वांटिटी चालीस एम जी होती है और डोमपेरिडोन की क्वांटिटी तीस एम जी होती है। इन दो इंग्रेडिएंट्स के मिक्सर से दोस्तों Pansped DSR capsule को बनाया जाता है। और दोस्तों, बात करें Pansped DSR capsule के यूजेस के बारे में तो दोस्तों इस कैप्सूल का इस्तेमाल गैस की समस्या में काफ़ी लाभदायक होता है। इस कैप्सूल का इस्तेमाल जब पेट में गैस बनती है तब किया जाता है और जब एसिडिटी की प्रॉब्लम होती है तब इस कैप्सूल का इस्तेमाल करते हैं और जब गर्ड की प्रॉब्लम होती है तब इस कैप्सूल का इस्तेमाल किया जाता है। और फ्रेंड्स, इस कैप्सूल का इस्तेमाल जब सीने में जलन होती है तब भी किया जाता है और जब गैस की वजह से पेट में दर्द होता है तभी इस कैप्सूल का इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, गैस की समस्या में इस कैप्सूल का इस्तेमाल काफ़ी लाभदायक होता है। इन सभी समस्याओं में दोस्तों Pansped DSR capsule का इस्तेमाल करते हैं। और दोस्तों, बात करें Pansped DSR capsule के डोज के बारे में तो दोस्तों Pansped DSR की कैप्सूल को एक एडल्ट पर्सन इस कैप्सूल को एक कैप्सूल खाली पेट सुबह ले सकता है। दोस्तों, आवश्यकता पड़ने पर इस कैप्सूल को एक कैप्सूल सुबह और एक कैप्सूल शाम को भी लिया जा सकता है। दोस्तों, डोज के बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और दोस्तों, बात करें Pansped DSR capsule के साइड इफ़ेक्ट के बारे में तो दोस्तों अगर आप इस कैप्सूल का सेवन करते हैं तो इससे आपको कुछ कॉमन से साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि उल्टी होना या मतली या मुंह सूखना या कब्ज की प्रॉब्लम हो जाना, ये सभी इसके सामान्य से साइड इफ़ेक्ट हैं दोस्तों। अगर दोस्तों आपको इसके अलावा भी कोई साइड इफ़ेक्ट होता है तो आपको तुरंत अपने नज़दीकी डॉक्टर से जानकारी लेनी चाहिए और डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही Pansped DSR capsule का सेवन करना चाहिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। दोस्तों, अगर आप Pansped DSR capsule के बारे में और भी ज़्यादा डिटेल में जानकारी जानना चाहते हैं तो दोस्तों इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने ब्लॉग पेज का लिंक दे दिया है, उस पर क्लिक करके दोस्तों आप मेरे ब्लॉग पेज पर पहुंच जाएंगे। वहां पर दोस्तों आपको Pansped DSR CAPSULE के बारे में और भी ज़्यादा डिटेल में जानकारी प्राप्त हो सकेगी। दोस्तों वीडियो पर लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।